Hello friends, Motivational Cooking में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम जानेंगे हरे धनिए की बहुत ही टेस्टी चटपटी चटनी बनाने की रेसिपी। हरे धनिए की चटनी बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी थोड़े से हींग के अचार की, रोस्टेड पीनट्स की। रोस्टेड पीनट्स का स्वाद हरे धनिए की चटनी में बहुत अच्छा आता है। थोड़ा चाहिए होगा हमें ज़ीरा, आधा इंच के करीब अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्चें जिन्हें मैंने चीर कर लिया है, चौथाई नींबू का रस। यदि आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसे की जगह इमली का गूदा ले सकते हैं। मसालों को बैलेंस करने के लिए चाहिए हमें थोड़ी सी चीनी। लिया है मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया, स्वाद अनुसार लाल मिर्च, सफ़ेद नमक, काला नमक और ये है पचास ग्राम हरे धनिया का बंच, जिसे मैंने साफ करके धोकर और इसका पानी निकाल कर रख लिया है। अब हम मिक्सिंग जार में ही इस चटनी को पीसेंगे बिल्कुल बिना पानी के। तो मैंने धनिए को शिफ्ट कर लिया है मिक्सिंग जार में। हरा धनिया डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन के लिए बहुत अच्छा है और साथ ही ये हमें गैस से भी छुटकारा दिलाता है। किसी भी तरह के जो चाट पकौड़ी स्नैक्स होते हैं उनको हम हरे धनिए के बिना इमेजिन भी नहीं कर सकते। हरे धनिए के साथ मैंने रोस्टेड पीनट्स, हींग का अचार, चीनी, जीरा, हरी मिर्चें और अदरक का टुकड़ा, इन्हें एक एक करके इसमें डाल दिया है। अब हमें चूँकि इन्हें बिना पानी के पीसना है तो हम पानी के स्थान पर इसमें प्रयोग करेंगे बर्फ़ का। सफ़ेद सादा नमक और स्वाद के लिए इसे और अच्छा टेस्टी बनाने के लिए हम डालेंगे इसमें काला नमक। दरदरा बनाए रखने के लिए हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार लाल मिर्चें। कई बार क्या होता है कि मिक्सी में जो हम चटनी पीसते हैं वो झागदार हो जाती है, तो ऐसी स्थिति ना आए, यहाँ पर हम प्रयोग करेंगे छः या पाँच बर्फ़ के टुकड़े। ये बर्फ़ के टुकड़े इस चटनी को सात से आठ दिन तक फ्रिज में आप इसे स्टोर करके रखते हैं तो हरा रंग बनाए इसका रखेंगे। अब आपने देखा कि मैंने इसे एक से दो बार लो स्पीड पर ग्राइंड किया तो ये केवल छोटे टुकड़ों में कट गई, लेकिन अभी बारीक नहीं हुई है। तो अब हमने बर्फ़ हम इसमें पहले ही डाल चुके हैं, अब डाल दिया है मैंने इसमें नींबू का रस और फिर मैंने इसे चार से पाँच राउंड बाद चलाया तो ये हमारी चटनी बिल्कुल सिलबट्टे वाले टेक्सचर लेकर तैयार हो गई है। हरे धनिया की चटनी जो भी जिस भी खाने के साथ हम सर्व करते हैं तो खाने को बहुत अट्रैक्टिव और रंग बिरंगा बना देती है। फ्रिज में हम इसे एक सप्ताह तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसका रंग भी ऐसा ही रहेगा। अगर आपको ये चटनी की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी चटनी की इस रेसिपी को एक लाइक दीजिएगा। यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe करें। Thank you for watching.